आप मतादे खबर डूंगरपूर से है जहां सिक्षकों के ट्रांसफर को लेकर स्कूलों में तालेबंदी पर कॉंग्रेस विधायक और यूथ कॉंग्रेस के प्रदेश और अध्यक्ष गनिश खोग्रा ने बीटीपी को आड़े हातो लिया गोग्रा ने स्कूलों पर तालेबंदी को बीटीपी का शडियंतर बताया विधाय गनिश खोग्रा ने कहा कि सिक्षकों का ट्रांसफर एक सरकारी प्रक्रिया है जिसमें प्रदेश के कई सिक्षकों के ट्रांसफर हुए हैं डुंगरपूर के अलवा, सागवाडा, 84, आसपूर, वासवाडा, प्रतापगर से भी कई सिक्षक ट्रांसफर हो चुके हैं लेकिन बीटीपी के लोग उनके विधानसभा श्वेत्र में आकर स्कूल में पढ़ने वाले छोटे-छोटे बच्चों को गुम्रा कर दुगरपूर जिले में भी चारों विधानसभाश श्वेत्र में हुए हैं मासवडा में परतापगर में हुए लेकिन कुछ पाल्टी है जैसे अरजे ट्रैबल पाल्टी है उसको जान मुझके मुद्दा बना रही है जो हो सकता है वो टीचर उसके समर्थक में हो इसलिए दूसरी पंचाइज के लोग दूसरे विधानसभाश श्यत्रे के लोग आकर मेरी सवास श्यत्र में माहल खराब करना चाहते हैं उन बच्चों को घुम्राः करना चाहते हैं तो मैं भीर राज़ सरकार में हुए लेकिन परशाशन सभी करना चाहता हूं आप ऐसे जो जिस बिल्कुल हम अज्यापक लगाएंगे